नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल शिक्षा सखा पर। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कक्षा छः सात आठ के लिए योग स्वस्थ जीवन जीने का तरीका का इकाई तीन। इकाई का नाम है एकाग्रता के लिए योग। इस वीडियो में हम इस पाठ को पढ़ेंगे और इसके प्रश्न अभ्यास करेंगे। पिछली वीडियो में मैंने आपको इकाई तीन शारीरिक दक्षता के लिए योग पाठ को पढ़ा था और उसके प्रश्न अभ्यास किए थे। तो अब हम इसकी इकाई चार की शुरुआत करते हैं। संक्षिप्त विवरण है, इससे पहले की इकाइयों में हमने योग, शारीरिक स्वास्थ्य की चर्चा अधिक की है। इस इकाई में हम भावात्मक और बौद्धिक स्वास्थ्य को बेहतर बनाने के लिए एकाग्रता को बढ़ाने के साधन के रूप में योग पर ध्यान केंद्रित करेंगे। आप जानते हैं कि एकाग्रता किसी एक विषय या एक गतिविधि पर आपके निरंतर ध्यान देने या विचार करने की क्रिया या क्षमता है। यह जीवन में कुछ भी प्राप्त करने के लिए सबसे अधिक आधारभूत आवश्यकता है। स्कूलों के पाठों, गृह कार्य या यहाँ तक कि अवकाश के समय की गतिविधियों के लिए भी यह आवश्यक होता है। एकाग्रता को शरीर और मन के बीच सामंजस्य विकसित करके सुधारा जा सकता है। हम जानते हैं कि बिना स्वस्थ शरीर के हमारा मस्तिष्क दक्षतापूर्वक कार्य नहीं कर सकता। इसी प्रकार बिना स्वस्थ मस्तिष्क के हमारा शरीर दक्षतापूर्वक कार्य नहीं कर सकता। अतः यह आवश्यक है कि हम सामंजस्य विकसित करें। यहाँ हमारी भावनाएँ महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। यदि हम अपनी भावनाओं को नियंत्रित कर पाते हैं तो हमारे लिए मन को अनुशासित करना और बेहतर एकाग्रता प्राप्त करना आसान होगा। इस संदर्भ में यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार और ध्यान के योगाभ्यास महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ये अभ्यास निश्चित रूप से एकाग्रता को बढ़ाने में हमारी मदद कर सकते हैं। सबसे पहले है यम। ये पांच होते हैं, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह। आगे है नियम। ये पांच हैं, शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय और ईश्वर प्रणिधान। आसन शारीरिक विशिष्ट स्थितियां हैं जिन्हें शरीर और श्वसन के संचलन के समन्वयन द्वारा किया जाता है। इसके परिणाम स्वरूप एकाग्रता बढ़ती है। आगे है प्राणायाम, उसके बाद प्रत्याहार।
के बारे में विस्तार से बताया गया है यहाँ पर। ध्यान है, ध्यान के बारे में बताया गया है। योगाभ्यास और एकाग्रता के बारे में यहाँ पर बताया गया है। आसन, हमें आसन को किस तरह से करना चाहिए, इन सब का हमें ध्यान रखना चाहिए। यहाँ पर आ रहा है गरुड़ आसन, तो हम इस आसन को चित्र के अनुसार करेंगे। बिंदुओं को याद रखना है कि हम क्या करें और क्या ना करें। इसके लाभ दिए गए हैं, सीमाएँ बताई गई हैं। आगे है बद्ध पद्म आसन, चित्र के अनुसार करेंगे। चित्र के अनुसार करेंगे और बिंदुओं को याद रखना है हमें क्या करना है और क्या नहीं करना है। इसके लाभ बताए गए हैं, सीमाएँ बताई गई हैं। गोमुख आसन, इसमें चित्र के अनुसार हम इस आसन को करेंगे। बिंदुओं को ध्यान रखेंगे कि हमें क्या करना है और क्या नहीं करना है। लाभ बताए गए हैं इसके, सीमाएँ बताई गई हैं। अगला है अर्ध मत्स्य इंद्र आसन, तो इसमें हम चित्र के अनुसार करेंगे। बिंदुओं को ध्यान रखना है हमें कौन से कार्य करने हैं और कौन से नहीं। इसके लाभ दिए गए हैं। बिंदुओं को ध्यान रखना है हमें कौन से कार्य करने हैं और कौन से नहीं। लाभ बताए गए हैं, इसकी सीमाएँ बताई गई हैं। अगला है भुजंग आसन, चित्र के अनुसार करेंगे। बिंदुओं को ध्यान रखेंगे, इसके लाभ और सीमाएँ बताई गई हैं। अगला है शलभ आसन, टिड्डी जैसी मुद्रा। इसमें देखिए इस तरह से होगा ये। बिंदुओं को ध्यान रखना है, इसके लाभ बताए गए हैं और सीमाएँ। अगला है मकर आसन, चित्र के अनुसार करेंगे। फिर है मत्स्य आसन, चित्र के अनुसार करेंगे। बिंदुओं को ध्यान रखना है, इसके लाभ बताए गए हैं इस आसन को करने के और इसकी सीमाएँ। अगला है नौका आसन, चित्र के अनुसार करेंगे, बिंदुओं को ध्यान रखेंगे, इसके लाभ देखेंगे और सीमाएँ। अगला है सेतुबंध आसन, चित्र के अनुसार करेंगे, बिंदुओं को याद रखेंगे, इसका लाभ देखेंगे और सीमाएँ का ध्यान रखेंगे। अगला है हल आसन, चित्र के अनुसार करेंगे, बिंदुओं को ध्यान रखना है क्या करें क्या ना करें, इसके लाभ और सीमाएँ बताई गई हैं। अगला है शवासन, चित्र के अनुसार करेंगे। अगला है अग्निसार, चित्र के अनुसार करेंगे। बिंदुओं को ध्यान रखना है कि क्या करना है और क्या नहीं, इसके लाभ बताए गए हैं, सीमाएँ बताई गई हैं।
अब आता है प्राणायाम। तो इसमें सबसे पहले है अनुलोम विलोम प्राणायाम। तो यहाँ पर अनुलोम प्राणायाम की विशेषता बताई गई है। दूसरा है शीतकारी प्राणायाम। यहाँ पर शीतकारी प्राणायाम के बारे में विस्तृत जानकारी दी गई है। बिंदुओं को ध्यान रखना है, क्या करें क्या ना करें। इसके लाभ बताए गए हैं और सीमाएँ बताई गई हैं। आगे है भ्रामरी प्राणायाम। चित्र के अनुसार करें और जैसा बताया गया उस तरीके से करना है। इस आसन को करने के लाभ, प्राणायाम को करने के लाभ बताए गए हैं, लेकिन कुछ इसकी सीमाएँ भी हैं, हमें उनका ध्यान रखना है। आगे है ध्यान। तो यहाँ पर ध्यान का भी विस्तृत जानकारी दी गई है और हमने इकाई दो में भी पढ़ा था। तो यहाँ पर हमारा ये पाठ पूरा हो गया है। अब हम इसके प्रश्न अभ्यास करेंगे। तो देखिए, ये हमें प्रश्न अभ्यास दिए गए हैं। अब हम इनको हल करेंगे। पहला प्रश्न है, यम नियम का मतलब क्या होता है? इसमें हम लिखेंगे, यम और नियम वस्तुतः शील और तपस्या के द्योतक हैं। यम का अर्थ है संयम, जो पाँच प्रकार का माना जाता है। अहिंसा, सत्य, अस्तेय यानी चोरी न करना अर्थात दूसरों के द्रव्य के लिए स्पृहा न रखना, ब्रह्मचर्य तथा अपरिग्रह। दूसरा प्रश्न है, प्रत्याहार का अर्थ क्या है? तो इसमें हम लिखेंगे, प्रत्याहार का अर्थ होता है संक्षिप्त कथन। व्याकरण में प्रत्याहार विभिन्न वर्ण समूह को अभिक्षिप्त रूप से संक्षेप में ग्रहण करने की एक पद्धति है, जिसे अण से ए ई उ, अच से समग्र स्वर वर्ण ए ई उ, री री ओ और औ इत्यादि। अष्टाध्यायी के प्रथम अध्याय के प्रथम पाद के इकहत्तरवें सूत्र आदिर अंतयेन सहिता सूत्र द्वारा प्रत्याहार बनाने की विधि का पाणिनि ने निर्देश किया है। प्रश्न है, क्या प्राणायाम एकाग्रता में मदद करता है? उत्तर है, यह याददाश्त के लिए अच्छा है और एकाग्रता बढ़ाता है। भ्रामरी प्राणायाम उन लोगों के लिए विशेष रूप से सहायक है जो ध्यान में नए हैं और उन्हें ध्यान केंद्रित करने में कठिनाई होती है। सांस लेने के व्यायाम के दौरान उत्पन्न भिनभिनाहट या गुनगुनाहट की ध्वनि बाहरी विकर्षणों को बंद कर देती है। प्रश्न है, ध्यान के बाद आपका अनुभव क्या है? इसमें हम लिखेंगे, लगातार ध्यान लगाते रहने के बाद लाल, नीले, पीले आदि रंगों के स्थान पर व्यक्ति को सफ़ेद रंग दिखाई देने लगता है, कुछ अंधेरा और फिर कुछ प्रकाश। ध्यान की गहराइयों में जाने के बाद मस्तिष्क उस कार्य को करने के लिए तैयार रहता है जो आपकी कल्पना या विचार से संचालित हो सकता है।
अगला प्रश्न है, भ्रामरी प्राणायाम से क्या फ़ायदे होते हैं? इसमें हम लिखेंगे, भ्रामरी प्राणायाम के अभ्यास मस्तिष्क को शांत बनाए रखता है। हाई ब्लड प्रेशर के मरीजों को भ्रामरी प्राणायाम करना चाहिए। इस प्राणायाम को नियमित करने से शरीर का रक्तचाप कम होता है और हाई ब्लड प्रेशर से राहत मिलती है। प्राणायाम करने से रात में बेहतर नींद आती है और तनाव कम होने लगता है। अगला प्रश्न है, पेट के बल किए जाने वाले आसन कौन कौन से हैं? पहला है भुजंगासन। भुजंगासन पेट के बल किए जाने वाले आसनों में से एक है। अगर आप बेली फैट कम करना चाहते हैं तो भुजंगासन कर सकते हैं। नंबर दो, मकर आसन। मकर आसन पेट के बल किए जाने वाले सबसे इजी योग आसनों में से एक है। नंबर तीन, शलभ आसन। शलभ आसन को भी पेट के बल लेटकर किया जाता है। अगला प्रश्न है, अर्ध मत्स्येंद्र आसन की प्रक्रिया क्या है? उत्तर, अर्ध मत्स्येंद्र आसन करने का तरीका, दंडासन में बैठ जाएँ, हल्का सा हाथों से जमीन को दबाएँ और सांस अंदर लेते हुए रीढ़ की हड्डी को लंबा करें। बाएँ पैर को मोड़ें और दाएँ घुटने के ऊपर से लाकर बाएँ पैर को जमीन पर रखें। अगला है गोमुख आसन यानी काउ फेस पोज कैसे करते हैं? इसमें हम लिखेंगे, एक संस्कृत शब्द गोमुख आसन का शाब्दिक रूप से एक गाय के चेहरे की मुद्रा में अनुवाद होता है। गो गाय, मुख चेहरा, आसन मुद्रा। गोमुख आसन काउ फेस पोज हमारे पूरे शरीर, कंधों और बाहों, टखनों, हिप्स, थाइज और पीठ को फैलाता है। आसन में मुड़े हुए पैरों को गाय के मुंह जैसा कहा जाता है। प्रश्न है, मैं अपनी इंद्रियों को कैसे नियंत्रित कर सकता हूँ? इसमें हम लिखेंगे, इंद्रियाँ मन अपने स्वामी और सेनापति की सहायता के बिना कुछ नहीं कर सकती। इंद्रियों पर नियंत्रण का अर्थ केवल मन पर नियंत्रण है। विचारों पर नियंत्रण से मन और इंद्रियों पर भी नियंत्रण हो जाता है। इससे अनंत आनंद और शाश्वत जीवन की प्राप्ति होती है। प्रश्न है, अनुलोम विलोम प्राणायाम के क्या लाभ हैं? तो अब हम लाभ पढ़ेंगे। अनुलोम विलोम करने से फेफड़े शक्तिशाली होते हैं, सर्दी जुकाम व दमा की शिकायतों से काफ़ी हद तक बचाव होता है, हृदय बलवान होता है, गठिया के लिए फ़ायदेमंद है, मांसपेशियों की प्रणाली में सुधार करता है, पाचन तंत्र को दुरुस्त करता है, चिंता और तनाव को कम करता है, पूरे शरीर में शुद्ध ऑक्सीजन की आपूर्ति को बढ़ाता है।
हाँ या नहीं में निशान लगाएँ। नंबर एक, अग्निसार श्वसन क्षमता को बढ़ाता है। नहीं। नंबर दो, गरुड़ आसन में व्यक्ति दोनों पैरों पर खड़ा रहता है। नहीं। नंबर तीन, हम अनुलोम विलोम प्राणायाम में ज़ोर लगाकर श्वास छोड़ते हैं। नहीं। नंबर चार, अग्निसार एक आसन है। नहीं। नंबर पाँच, शलभासन में शरीर की आकृति टिड्डी के समान हो जाती है। हाँ। नंबर छः, आसन में शरीर के विभिन्न अंगों के संचलन श्वसन के साथ समन्वित होते हैं। इसमें हम हाँ पर निशान लगाएँगे। नंबर सात, यम के दस सिद्धांत होते हैं। नहीं। नंबर आठ, ध्यान एकाग्रता में सुधार करता है। हाँ। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। नंबर एक, हल आसन में शरीर की आकृति डैश समान लगती है। इसमें आएगा हल। नंबर दो, भोजन और आसन व षटकर्म करने के बीच डैश घंटों का अंतराल होना चाहिए। इसमें आएगा तीन घंटों का। नंबर तीन, डैश में प्रत्येक अंतःश्वसन और उच्च वसन में एक के बाद दूसरा नासा छिद्र काम में लेते हैं। इसमें आएगा अनुलोम प्रतिलोम। नंबर चार, अर्धमत्स्य इंद्रासन डैश का सरल रूप है। इसमें आएगा पूर्ण स्थिति। नंबर पाँच, डैश में मृदु ध्वनि उत्पन्न की जाती है। इसमें आएगा भ्रामरी भ्रामरी प्राणायाम। नंबर छः, पाँच यम है। नंबर एक अहिंसा, नंबर दो सत्य, ब्रह्मचर्य, अस्तेय और अपरिग्रह। नंबर सात, पाँच नियम है, शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय, ईश्वर और प्राणिधान। नंबर आठ, मत्स्य आसन में व्यक्ति को डैश की अनुभूति का अनुभव होता है। इसमें आएगा हल्केपन का। तो यहाँ पर हमारा इकाई चार का अभ्यास का कार्य पूरा हो गया है और इसके साथ ही हमारी योग स्वस्थ जीवन जीने का तरीका की पुस्तक का ये पूरा का पूरा हमारा सिलेबस भी हो गया है। तो आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.